कल यानी सोमवार से लोक आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत होने जा रही है। छठ व्रतियों और श्रद्धालुओं को घाट पर आने जाने में दिक्कत न हो, इसके लिए ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव कर दिया गया है। छठ पूजा के दिन 10 नवंबर को दोपहर दो बजे से शाम सात बजे और 11 नवंबर की रात दो बजे से सुबह आठ बजे तक शहर के प्रमुख सड़कों पर यातायात बंद रहेगा। इसके अलावा पटना जिले में बड़े वाहनों के प्रवेश पर 10 नवंबर की सुबह 10 बजे से 11 नवंबर की सुबह 10 बजे तक पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा। सिर्फ छठ व्रतियों, अग्निशामक एम्बुलेंस, शवदाह वाले ही वाहन आ जा सकेंगे। इस खबर में आपको पूरी डिटेल हम आपको बताएंगे। अशोक राजपथ में कारगिल चौक से पूरब दीदारगंज, कारगिल चौक से पश्चिम शाहपुर तक आम वाहनों के परिचालन पर प्रतिबंध रहेगा। सिर्फ खजांची रोड और पटना कॉलेज, साइंस कॉलेज परिसर में वाहनों की पार्किंग के लिए सिर्फ छठ व्रतियों के वाहनों की पार्किंग होगी। दीघा मोड़ से आशियाना मोड़ तक वाहनों का परिचालन नहीं होगा। इस दौरान वाहनों को रामजी चौक मोड़ की ओर डाइवर्ट कर दिया जाएगा। ये वाहन नगहर रोड होते हुए बेली रोड आ सकेंगे। गायघाट की ओर जाने वाले वाहन बाईपास या न्यू बाईपास से सीधे धुनकी मोड़, शीतला माता मंदिर, बिस्कुमान होते हुए गायघाट जा सकेंगे। इन वाहनों को गायघाट पुल के नीचे पश्चिम पाया से सटे फ्लैग में हथिया बगान, आलमगंज, लोहा गोदाम, एमसीएच के पार्क कराया जाएगा। गायघाट पुल के नीचे से परिचालन होने वाले टेम्पू और व्यावसायिक वाहनों का परिचालन बाईपास थाना मोड़ से चौक शिकारपुर तक, न्यू बाईपास कमली चक मोड़ से Patna city, Didarganj check post से पश्चिम अशोक राजपथ में प्रतिबंध रहेगा। इसी प्रकार चौक शिकारपुर आरओबी से पूरब मोर्चा रोड, पूरब दरवाजा की ओर जाने वाली छठ व्रतियों के वाहनों को गुरु गोविंद सिंह आरओबी के नीचे और पटना साहिब स्टेशन के पास पार्क कराया जाएगा। जेपू सेतु पर छोटे वाहनों का परिचालन नहीं किया जा सकेगा। पाटीपुल, दीघा, सिवा, मीनार घाट जाने वाले व्रतियों को वाहन निर्धारित पार्किंग में पार्क किए जाएंगे।
इन घाटों पर वाहनों का निकास और प्रवेश जेपी सेतु से अप्रोच पथ और रुपसपुर नहर रोड से होगा। बाढ़ और मोकामा से पटना आने वाले ट्रकों का परिचालन फतुहा ओवरब्रिज से यू टर्न लेकर एनएच थर्टी पर बिहटा सरमेरा पथ पर भेज दिया जाएगा। दीदारगंज की ओर ट्रकों का परिचालन भी नहीं हो सकेगा। ये वाहन मसौढ़ी मोड़ के रास्ते बिहटा सरमेरा पथ होते हुए फतुहा जा सकेंगे। पटना जंक्शन जीपीओ होते हुए बेली रोड से दानापुर खगौल जाने वाली बस किसी भी परिस्थिति में गांधी मैदान नहीं जा पाएगी। ये वाहन पटना जंक्शन से अपने गंतव्य स्थान की ओर रवाना होंगे।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।